आइए दोस्तों, आपका Ek Nazar Krishi चैनल में स्वागत है। देखिए, आज हम आपको कीवी के बगीचे में ले चलते हैं एक बार फिर और दिखाते हैं हम आपको कीवी का नुकसान। शाम को जो है, कल पिछले कल तूफान इतने ज़ोर का आया कि हद से ज़्यादा। देखिए कि इस पत्ते आपको उल्टे दिख रहे हैं, ये सारी टहनी टूट चुकी है कीवी की, क्योंकि हमने इसकी कटिंग नहीं की थी और इसकी टहनियाँ बिल्कुल टूट चुकी है। अब हम आपको आगे भी दिखाएंगे। ये देखिए आगे तक, यहाँ आगे तक इसमें सारी टहनियाँ जो है आधो आध जो है टूट चुकी है। वीडियो को एंड तक देखें और लाइक कमेंट ज़रूर करें ताकि आप भी सही अनुमान लगा सके कि ये कीवी में क्या चक्कर, कैसे जो है टहनियाँ टूटी, क्यों टूटी। अब ये देखिए, देखो बीच में कितनी टहनी जो है ये टूटी है। ये टहनी जो पत्ते जिसके उल्टे दिख रहे हैं, ये सिर्फ सारी टहनी टूटी है, क्योंकि हम नीचे से नहीं दिखा पाएंगे क्योंकि पेड़ ऊंचे हैं। तो आगे तक जो है ये सारी टहनी ऐसे ही टूटी है। अब हम आपको और दिखाते हैं नज़दीक चल के। तो अब ये भी देखिए, इधर को इस खेत में इतना तूफान आया है शाम को, रात को कि हद से ज़्यादा। सारी मतलब काफ़ी पत्ते भी टहनियाँ पेड़ में भी टूट चुके और टहनियाँ भी जो है काफ़ी मतलब नुकसान हुआ शाम को। ये देखिए, अब हम आपको ये दिखाते हैं, जो ये टहनियाँ इस टाइम टेढ़ी और पत्ते उल्टे दिख रहे हैं, ये सारी टहनियाँ टूटी है ये की भी की। ये देखिए, क्योंकि अब इसमें तब पता चलेगा जब ये सूख जाएगी। शुक्र ये है कि जो टहनी है जिसमें फल था, काफ़ी टहनी है वो भी टूटी है। ये देखिए, इसमें भी काफ़ी टहनी है वो भी टूटी है जिसमें फल था, और कुछ टहनियाँ इतनी जो टूटी है ये, इसमें फल नहीं था, फ़र्क इतना रहा। आप नज़दीक चल के दिखाते हैं हम आपको। और अब यहाँ पे देखिए, जो ये टहनी टूटी है, शायद आपको दिखाई दे रही होगी, ये टहनी ये टहनी टूटी है, ये ये देखिए, नज़दीक से देखिए आप इस टहनी को, ये टहनी यहाँ से टूटी है। तो ये टहनी इसमें फ्रूट था और फ्रूट वाली टहनी जो है ये टूट गई। ये टहनी इसमें सारे में टूटी है इस वक्त। ये देखिए ये देखिए टहनी टोटल जो है टहनी मतलब फ्रूट वाली तो बीच बीच में टूटी है, बाकी फ्रूट वाली टहनी ऐसे ही टिक गई है। काफ़ी टहनी ऐसी जो मतलब फ्रूट वाली टहनी बच गई और जिसमें फ्रूट नहीं था, जैसे कि इस टहनी में ये फ्रूट नहीं था, ये देखिए ऐसी टहनियाँ भी टूट रही है। अब थोड़ा बगीचा थोड़ा ऊंचा है और हम इससे काफ़ी डाउन है, लेकिन फिर भी नुकसान तो नुकसान ही होता है। लेकिन चलो इतना नुकसान भी मतलब हुआ है। और जो ये साथ में हमारे फूल इसमें कीवी के सूखे हैं और फूल झड़ गए, ये एक्चुअली ही सारे में हो रहा है इस ढंग से। ये देखिए, सिर्फ इसमें एक कीवी टिकी है और बाकी फूल जो है अपने आप गिर गया। इसमें ये नहीं है कि पोलिनेशन करने से या कुछ ये ये सिर्फ मौसम का प्रभाव एक ऐसा पड़ा है जिसके प्रभाव से जो है फूल हमारा गिरा और सूख रहा है। ये डंडी पीछे से ही सूख रही है, ये देखिए। अब ये जो है ये इस वक्त ये पीछे से सूख रही है ये डंडी, ये देखिए ये फूल निकल गया और इसकी ये भी जो है ये सूख रही है पीछे से। तो इसका वैसा नुकसान भी है और थोड़ा फ़ायदा भी है। ये देखिए, जो हम फूल को तोड़ कर करते थे, जैसे कि इसमें पोलिनेशन करते हैं और पोलिनेशन करने के बाद जो है हम इसमें सिंगल पीस रखते थे, जैसे कि ये पीस, ये सिंगल पीस है चला हुआ अभी। अभी हम आपको पूरी इसको बता नहीं सकते क्योंकि अभी इसमें मतलब फूल झड़ा नहीं। तो इस ढंग से जो है मतलब सिंगल कीवी, और जिसमें चार चार कीवी लगती है उसमें साइज़ भी छोटा रहता है, लेकिन इसमें जो है एक को ही साइज़ मिलेगा। जितना मतलब चार कीवी में साइज़ मिलना था फ्रूट में, वो एक में ही साइज़ हमारा मिल जाएगा और एक ही फ्रूट जो है सौ से डेढ़ सौ ग्राम के बीच में जो है हो जाएगा। और जहाँ चार चार पाँच पाँच लगे हैं वहाँ पे मतलब वो पचास ग्राम से पचहत्तर ग्राम तक का ही दाना रह जाता है।
तो ये तो था कीवी के फ्रूट के बारे में। और रही बात नुकसान के बारे में तो भगवान के आगे तो किसी की भी नहीं चलती, क्योंकि जो भगवान ने करना है वही होना है। और तूफ़ान तो इतने ज़ोर का आया कि हर जगह में ही नुकसान हो रहा है, चाहे सेब के पौधे हैं और चाहे पलम के, खुमानी, आड़ू, जहाँ भी देखो वहाँ जो है इसी प्रकार से जो है इस तूफ़ान से जो है मतलब नुकसान हुआ है। तो thank you दोस्तों, बने रहिए आप हमारे चैनल के साथ और देखते रहिए इस चैनल को, सब्सक्राइब भी करें और लाइक भी करें और आगे शेयर भी करें। भाइयों, मिलना वही है जो किस्मत में होगा, जो किस्मत से ऊपर का जो है कभी नहीं मिल सकता है। तो thank you दोस्तों, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमारे चैनल देखने के लिए। बने रहिए आप हमारे साथ, धन्यवाद।